Hello friends, welcome to my channel Neha ki cooking. Friends, आज का हमारा जो रेसिपी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही आसानी से बनने वाला है। वैसे तो ये है सूजी का हलवा, तो ये सबके घर में बनता है और सबके घर में डिफरेंट तरीके से बनता है। किसी किसी के घर में ये बहुत ज़्यादा मतलब सूखा बनता है, किसी घर में बहुत ज़्यादा गीला होता है। तो ये अपनी चॉइस है, आपको जैसा भी बनाना है तो आप उस हिसाब से बना सकते हैं। लेकिन मैं जो आपको तरीका बताऊंगी, अगर आप इस तरीके से आप, आपने सूजी का हलवा बनाया तो आपका जो सूजी का हलवा है ये जैसे सूखा सूखा नहीं बनेगा। ये अगर आप शाम तक भी खाएंगे या सुबह तक भी खाएंगे तो ये वैसा ही जैसे लगेगा कि अभी ताज़ा ही बना है। तो उसके लिए आप एक कटोरी का मेज़रमेंट ले लें या कप या कटोरी, कोई भी एक मेज़रमेंट ले लें और उससे आप नापे। हर चीज़ आपको उसी से नापनी है। तो मैंने एक कटोरी ली है, जिस कटोरी से हम मैंने एक कटोरी सूजी ली है उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी घी भी लिया है। तो एक कटोरी घी में मैंने दो चम्मच घी सिर्फ निकाल के रखा है और बाकी सब घी मैंने इसमें ऐड करके उसको गर्म कर लिया है। उसके बाद मैंने इसमें सूजी डाली है। जब घी गर्म हो गया है तब मैंने इसमें सूजी डाली है। आप कोशिश करें कि सूजी बारीक वाली हो तो हलवा ज़्यादा मतलब अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर मैंने सूजी को थोड़ी देर भुनने के बाद जब वो मतलब थोड़ा ही भुन जाए, मतलब एक आध मिनट तक भून लें हम उसको, तो हमें ये भी ध्यान रखना है कि जो उसका फ्लेम है एकदम लो रखना है। हमें एकदम ना ही इसको फ्लेम बढ़ाना है, सिर्फ लो फ्लेम पे ही इसको पकाना है। तो यहाँ पर मैंने एक ट्रिक डाली, ट्रिक बताऊंगी मैं आपको, जो हलवाई अपनी सूजी में डालते हैं वो है बेसन। तो आपको इसमें एक चम्मच बेसन डालना है। मैंने आधा आधा चम्मच करके दो बार डाला है, आप एक चम्मच एक बार में ही डाल सकते हैं। और आप देखेंगे कि जो बेसन मैंने यहाँ पे डाला है वो डालते ही इसमें बहुत अच्छा मतलब कलर भी आ गया है। और आप देखेंगे कि मतलब जो सूजी है वो सूजी से घी निकलने लगा है और थोड़ा सा लिक्विड ही हो गया है। तो ये जो बेसन है इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है सूजी के हलवा हलवे का। तो कई बार हलवाई तो इसमें गेहूं का आटा भी डालते हैं, आप सूजी में आप बेसन डाल सकते हैं, इससे टेस्ट अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैंने बेसन डालने के बाद भी कुछ समय तक इसी तरीके से लगातार चलाते हुए इसको भूनते रहना है। तो इसका इसको भूनते रहना है, लो फ्लेम पे ही इसको भूनते रहना है। और इसका जैसे जैसे कलर चेंज होता जाए तो अभी हमें इसको और भी भुनना है। तो आप चाहे तो ये जो ड्राई फ्रूट है आप इसको पहले से भून के निकाल के फिर से इसमें डाल सकते हैं। लेकिन मैं क्या कर रही हूँ कि अभी इसमें सूजी को और भुनना है तो मैं इसे अभी एक आध मिनट भुनने के बाद इसका जब कलर एक अच्छा सा कलर आएगा तब तक हमें इसको भूनते रहना है। इसको भूनते भुनने के बाद हमें इसको ऐसे ही भूनते रहना है और एक तरफ हम मतलब एक पैन ले लेते हैं या एक भगोना कुछ भी आप ले लीजिए। आप उसमें जितना सूजी लेंगे, मतलब एक कटोरी मैंने इस कटोरी से सूजी लिया है तो उसमें मैंने तीन कटोरी पानी ऐड किया है। तो आप इसी तरीके का मेज़रमेंट लीजिए, आपकी जो सूजी है एकदम परफेक्ट बनेगी। और उसके बाद मैंने यहाँ पे जो होता है केसर वो डाला है। आप चाहे तो डालें या ना, आपकी मर्ज़ी, ये आप की चॉइस है। आ, मैंने यहाँ पे इसमें फूड कलर नहीं डाला है तो मैंने केसर डाला है। आप चाहे तो इसमें फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद मैंने बताया था ना कि आपको मैंने एक चम दो चम्मच घी बचा के रखा है तो वहाँ पे मैंने एक चम्मच घी यहीं पे ऐड किया है। तो एक चम्मच घी आप इस तरीके से पानी में ऐड कर दीजिए, जो सूजी है एकदम मुलायम और एकदम मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी चिकनी बनेगी। तो फिर उधर हमारा जब पानी मतलब खौल रहा है तब तक हम इधर सूजी को चलाते रहेंगे और इसका मतलब जब तक हमें अच्छा सा कलर नहीं आ जाता तब तक हम इसको भूनते रहेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो चाशनी है वो अच्छी तरीके से गर्म मतलब हो चुकी है, खौल चुका है, तो हमने इसको गैस को बंद कर दिया है। और उसके बाद हमारा इधर सूजी भी अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो हम सूजी में सूजी हमारी गर्म है, मतलब वो भुन रही है और जो पानी है वो भी गर्म है, तो हम इसमें उबला हुआ पानी ही ऐड करेंगे तो इससे सूजी बहुत जल्दी बन जाएगी और मतलब टाइम भी नहीं लगेगा और सूजी अच्छी भी बनेगी। तो हमने यहाँ पे देखिए थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करते जाना है और इसको चलाते रहना है। तो हम इस तरीके से आ, मतलब सूजी को पकाते रहेंगे और चलाते रहेंगे। तो सूजी जो है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। तो यहाँ पे मैंने देखिए थोड़ा सा इलायची का पाउडर ऐड किया है। ये आप अपने मतलब पसंद के हिसाब से डालें, इससे भी टेस्ट अच्छा लगता है। तो आप देखते जाएंगे कि जैसे जैसे सूजी आ, मतलब सूखती जाएगी वैसे वैसे सूजी में एक मॉइस्चर आता जाएगा। तो मैंने सब कुछ तो ऐड कर दिया है, रह गई है मतलब चीनी। चीनी मैं थोड़ा सा कम ही ऐड करती, मैंने ऐड किया है। आप एक कप सूजी के लिए एक कटोरी जो है आप चीनी ऐड कर सकते हैं। आप जितना सूजी लीजिए उतना चीनी आप लीजिए, आपका जो मिठास है वो एकदम परफेक्ट होगी। मैंने थोड़ा सा कम ही मीठा रखा है तो मैंने आधा कटोरी लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा मीठा कर सकती हैं। मीठे का कोई मेज़रमेंट मैंने यहाँ पे नहीं दिया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा कम ही मीठा चाहिए था।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से आ, मतलब सूजी का हलवा बनाया है और जो सूजी है वो आ, मतलब हम चलाते जाएँगे वो आ, मतलब अपना घी अलग करता जाएगा चीनी डालने के बाद। तो लास्ट में जो घी बचा था मेरे पास एक डेढ़ चम्मच मैंने वो इसमें ऐड कर दिया है। तो एक कटोरी घी में मैंने पूरी सूजी का प्रोसेस बताया है आपको। तो इस तरीके से जब यहाँ पे आप मतलब घी ऐड करेंगे तो जो घी का टेस्ट होता है ना वो बहुत ही अच्छा आएगा जो ये मतलब सूजी के हलवे में। तो आप देख ही सकते हैं कि जब मैंने इसमें घी ऐड किया तो ये कितना मतलब देख ही सकते हैं आप, इसको देखने के बाद आपके मुंह में ज़रूर ही पानी आ गया होगा। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी था खाने में। मैंने इस तरीके से सूजी का हलवा मतलब बनाया है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। इसको बच्चे, बूढ़े, आप जिसको भी देंगे वो बहुत ज़्यादा मन से इसको खाएंगे, बहुत ज़्यादा तारीफ़ें करेंगे। तो आप घर में इस तरीके से हेल्दी, टेस्टी और बहुत ज़्यादा यमी आप सूजी का हलवा घर पे बना सकते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।